नमश्कार, न्यूस क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है, आज हम आप लोगों के लिए एक खास मुलाकात लेके आएं, बात करेंगे हम लोग हिंदुस्तान की लोकतंत्र और गंतंत्र के बारे में, उसकी दशा और दिशा के बारे में, इसके बारे में बात करेंगे ह मेरे निजी जिंदगी में बहुत महतवपूंग है क्योंकि कुछ महीनों के लिए ही सही लेकिन 1990 जो एक तरे से हिंदुस्तान की राजनीदी का वाटरशेडियर था उस वक्त वो मेरे संपादक भी थे तो प्रेमशंक जहाजी हमारे इस कारिक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद हम बात करेंगे लोकतंत्र और गंतंत्र के दशा और दिशा के बारे में बात करने का मुख्य कारण आपके पास यह है कि आप अभी अपनी एक नई किताब के उपर काम कर रहे हैं उसके फिनिश करना चाहेंगे तो सबसे पहले तो मैं यह जानना चाहता हूँ कि आप अपने किताब के बारे हमेंज जड़ा बताईए ने किताब डिमाकरसी पे है मेरनि मोजी जी पे खास नहीं है हलाकि क्योंकि वो पिछले 10-10 सालों में प्रादान मुंतरी रहे हैं और सबसे ज्यादा डिमाकरसी के पतन इन 10 सालों में हुई है काफी आखरी जे चैप्रेजों में काफी इनका जिकर है पर मैंने अपना को ये पूुछा यह कई साल पहले, 10-12 साल पहले में में ने शुरू किया था इस पर करना कि हमारीpción का दिमोकरीी इतनी मानी गई थी और इतनी युनीक है इतने इतने कम्यूलेजी हैं, इतने भाषाँ हैं, सब को बिला कि इतने धर्म है सब को लेके एक धर्म निर्पेक्ष राष्ट बिनाया गया जिसमें सब लोग खुश थे और वो इसको किस तरीके से इसकी बर्बादी हुई है पिछले 10 सालों में इसके बारे सोच के मुझे बहुत खराब लगता था पर वो मुझे प्रश्ट निये मैं पूछ रहा था कि ये ये स्थेति में हम लोग पहुंचे कैसे कि बोधी जैसा जैसे एक प्राइब मिनिस्टर हो भी सकते थे और किताब उस पे है कि वो 1948 से शुरू होते हैं कि क्या-क्या हमने गलतिया की हैं और किस तरीके से किस किस स्टेप बाइ स्टेप कदम पर कदम लेके हम लोग इस स्थेत बातों में अपने भाशनों में दिखाना चाहते हैं कि हिंदुस्तान में 2014 के पहले जैसे कुछ हुआ ही नहीं तो उनको काउंटर करने के लिए आपका जो मैं समझ पाया हूं प्रस्पेक्टिव यह है कि ऐसा नहीं है कि जो कुछ हिंदुस्तान में बुराईयां हैं आज के तारीक में वो सिर्फ 2014 के बाद ही शुरू हुई हैं आप कहना चाहते हैं कि बहुत सारे सिम्टम्स और बहुत सारे मैनिफेस्टेशन पहले से होते आया हैं शायद 47 के बाद से तुरंत बाद से होते हुआ हैं उसके बारे में डीटेल में आपकी किताब को हम जब आईगी त 2014 के पहले जिनका नतीज जिनका फाल हम लोग अभी बहुग गया हैं इनकी जड़ को मैं समझने के लिए किताब लिखा हूँ यह आखिरका जो समझ में आता है कि मतलब वो रूट्स के आप गए हैं कि किस तरह से मतलब नरेंडर मुदी जैसे पोलिटिकल लीडर इस देश के पधानमंतरी बन सकते हैं उसको आपने ट्रेस किया है मुदी एरा के बारे में बात करते हैं क्योंकि यह साल जो है 2023 बहुत महतवपून है 2024 हिंदुस्तान का जैसे की बोला जा रहा है कि शायद सबसे महतवपून चुनाओ है आजादी के बाद से मतलब हिंदुस्तान में उस इनफॉर्मली डिसकस कर रहे थे तो आपने एक शब इस्तिमाल किया था कि मुदी ने किस तरह से पूरे पोलिटिकल सिस्टिम को एक तरह से शटडाउन कर दिया है तो मेरी जो दिमाग में जो इमेजरी आई वो है कि जो शटर गिरा देते हैं तो दिन भर काम करने के बाद इसके एक इमेजरी एवोग होई ही मेरे दिमाग में तो शटर गिरा दिया है तो इसके बारे में सुनना चाहेंगे कि आप को क्या लगए कि कि किस पहलो में हमारे डिमोकरसी को बंद या घुटन सा मेहसूद को गला घुट किया है यह जिए पैसके जोरूर झत्यार करने को यारू, और मुझे सबसे ज्यादा शोक है, कि हमारे जिन्दीगे, हमारे जर्नलिस्टिक करियर के अंत में, मुझे ये चीज़ देखनी पड़ी है, जाकि मैंने पूरी जिन्दीगे बिताई थी, हमारे जर्नलिस्म, हमारे को सजीव करने में, और सजीव रखने में मेरी कोशिश रही है, देखिए, मोधी जी, असल में अगर हम देखें तो इनके जो तरीके हैं, गर्न तंतर को का गलागा उटने का, ये हमारे बाद के रायट्स के बाद शुरू होए थे, जी दो हजादों के, दो हजादों में, वहां पे बहुत से से शुरू करूँगा, मोधी जी, हमेशा वहां भी और यहां भी एक छोटे ग्रूप के साथ डिसिजर्स लेते हैं, कोई नहीं जानता है, इनके एग्जैक्ट अडवाइजर्स कौन हैं, और कितने हैं, और उनकी बादचीत के बारे कोई, एक शब्द भी अखबारों में न करता है, इस इस ट्रडिशन को कायों रखने के लिए उन्हें बहुत चीज़ें की, सबसे पहले तो उन्होंने पी आई बी कार्ड जो हुआ करता था, अधब मीडिया पे क्योंकि मीडिया से सब कुछ होती थी पहले, जो गर्मेंट डिसिजून ले रही थी, इन्फॉमेशन से ज्यादा था, पंडित नहिरू के टाइम में, वो जानते थे कि हमारी यह जान बूच के इन्हों ने किया था, वो जानते थे कि हमारी डिमॉक्रिसी बहुत कमजोर है अभी, एक ही पार्टी है, और किसी भी विशह पे, किसी भी इस्यू पे, दो या तीन पॉसिबिलिटी सकते हैं, पॉइंट से वियू हो सकते हैं, और इसलिए इस डिमॉक्रिसी में इनको पूरा मौका देना चाहिए, निकल के, इनकी बातचीत होके, चर्चा होने के बाद हम लोग डिसेशन ले सकते हैं, गवर्मेंट के अंदर ही अंदर डिसेशन नहीं जाना चाहिए, मोदी जिससे कि दूसरे प्लिटिकल पार्टी ना होने के बावजूद भी ये डिसकुशन काइम हो सके उसमें उन्हें जर्नलिस्म को बहुत महत्व पूर लेगा दिया एक जो उन्हें चीज किया था वो था पी आई बी कार्ड वो पी आई बी कार्ड स्पेशल को दिये जाते थे औ वो बगर किसी को कुछ बताए हुए को कहीं लिखे हुए उपन एकसिस हाज करकार के दफ्टरों में प्रेस इंफॉमिशन ब्यूरों से मानियता प्राफ्ट पत्रकार ये नौ साल पहले तक ये बिलकुल बने एक सबसे जाना माना तरीका था और कोई इसका इसके खिलाफ प भी नहीं उठाया था मोधी पहले ही दो हफ्तों में उन्होंने पी आई वी कार्ड को बंद कर दिया उन्हें कहा कि जो भी अब आज से आगे इसमें मिनिस्ट्री में जाएगा उनको साइन करना पड़ेगा तब कुछ हफ्तों के बाद मैं मैं सुना कि दो-तीन मेने के अंद कि सब मिनिस्ट्री में सी-सी-टी-वी केमरा लगे थे तो अब चेहरा भी दखाए पर सकता है कि कौन जा रहा है कौन जा रहा है ताब करीब तीन दो या तीन साल पहले उन्होंने आखरी चीज़ किया उन्हें ये भी कहा कि जो कोई जाना चाहता है वो डिस्क पे रिसेप् कि मिले हैं और अगर कभी कुछ भी कुछ भी निकले तो तो अफिसर को पिनलाइज कि इमीजिट भी पहचान हो जाएगी इसका मतलब है कि सब ऑफिसर के आवाज बंद होगी डर के माहौल में काम कर रहा है नहरू जी समझते थे कि किसी भी डिसिजिजन पे बिरोक्रिसी के अंदर भी दो राय हो सकते हैं और दोनों का सुनना बहुत जरूरी है क्योंकि जो लोग ये अलग अलग राय परकट कर रहे हैं वो भी इन सब्जेट को समझ के और पढ़के समझ बूज करने के बाद पूछताच करने के बाद वो अपने पोजिशन या अपने राय देना च और उस बत पॉलिटिकली पार्टी से नहीं आसी बहास दिया दी थे उन्होंने कहा कि अंधरी से में जेजरेट करना पड़ेगा अब तो बाहर वालों को भी बंग कर दिया गया है पी आई बी कार्ड का जैसा है यह वो उस वक्त से था उसका का था एक उन्हों वो किया दू तब से हमारी dominant party, single party democracy नहीं रही थी तब से विश्वनात पताफिक जी के time से शुरू हुआ था 1990 से कि वो major decisions को National Development Council के थू लेते थे और उनके 12 मेने में तीन या चार major NDC के meetings हुए थे और वाजभाई जी ने इस tradition को परकरायम रखा और important bills like the electricity bill privatization bill वो जिसमें सब states के interest मुझे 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 बताने दीजे कि जिसमें की states का बहुत बड़ा stake था उनको NDC के through किया चार साल लगे उन्हें electricity bill को pass करवाने में but 100% success वो उसके बाद आज आज तक आज देखते हैं कि वो electricity के problems पहले थे सब गायब हो गया है अब तब ये ये तरीका जो छा था इसको भी उन्हें खत्म कर दिया आज तक 9.30 साल में उन्हें एक NDC मीटिंग नहीं किया है January 15 में उन्हें यहां तक पूछा दे कि अब NDC का कामी क्या है क्योंकि हमने तो अब तो नीती आयोग बना दिया है तो अगर हमें कुछ करना है तो नीती आयोगों डिसाइड करेगी वो लोगों से मिलके इनकी पूछताच करके बताएगी खैरियत है कि स्टेट चीफ पर नहीं मानें तो NDC थे अभी भी है बर एक भी इसकी मीटिंग नहीं हुए है तो स्टेट्स की आवाज इतने मेजर नाशनल पॉलिजिस पर आती नहीं है तो वो एक और तरके से डिमोक्रसी को शटड़ाउन किया है तो मैं यह पूछना चाहरा था कि अभी हाल में संसत का एक सेशन खतम हुआ यह सेशन का जो मेन हाइलाइट था कि मनिपूर में जो मई के महीने से लेके जो हिंसा चल रही थी उसके बारे में प्रधान मंत्री बयान दे अपना प्रधानमंत्री उसके बारे में कुछ बोलना नहीं चाहते थे, जो कुछ बोले वो संसद के बाहर बोले, opposition parties ने, विपक्ष के पार्टियों ने मांग की की प्रधानमंत्री आएं, जब नहीं आया उन्होंने बोल दिया कि मैं नहीं आऊंगा, तब उनके खिलाफ अविश्व प्रस्ताव लाया गया, तब भी प्रधानमंत्री जब डिबेट के अंत में उन्होंने जब अपना रिप्लाई दिया उसमें, तो उसमें उन्होंने नबे मिनट से भी ज्यादा समय मनिपूर के बारे में एक शब्द नहीं किया, जब opposition के सारे जो member of parliament थे लोग से बाके, वो important या substantial बात उन्होंने नहीं की, इससे हमको parliament को किस नजर से देखते हैं कि शायद हमको इसका अंदेशा मिलता है, आप से सुनना चाहते हैं कि आपको क्या लगता है कि पधानमंत्री संसद और संसद के जो processes बोलते हैं, जो प्रक्रिया है, उसके बारे में कितना committed है, कितने प 2010-2011 में एक president elect हुए थे, Arab democracy revolution में, मौहमद मौरसी, मौहमद मौरसी प्रेजिट बनने के तीन मेने के अंदर सब कुछ बदलना चाहते थे, और उन्हें Supreme Court को भी खतम करके Islamic Court बना चाहता, तो आर्मी में रिवेलिन ही भी popular rebellion ही भी और निकाल दी गया, यहां ऐसा कुछ हो नही पर जो मौरसी कोशिश कर रहे थे, एजिट में करना वो असफल रहे, वो मौदी जी बहुत हद तक, ज्यादा हद तक उन्होंने, वो सफल हो चुके हैं, यहां पर, वो parliament की आवाज बंद करना चाहते हैं, आप जानते हैं कि जो जो बेजर बिल्स करते हैं, जो बड़े बड प्रेस फ्रीडम और क्या कहते हैं, इनको खतम करने के लिए, वो बिल्स, फार्वर्स के एजिटेशन, जो भी इन्हें करना था, जो कि जानते थे कि इसके साथ अगेस्ट ऑपोजिशन होने वाला है, उसको वो parliament में घुसेड के, बिदाउट नोटिस, बिल्स प्रेजर करके जबकि लोग नहीं जाते हैं, इसलिए अपने constitution से आभी नहीं सकते हैं, छोटे-छोटे parliament में minimum quorum के साथ पास किये जा रहे थे, और तीन-तीन-चार-चार दिन में दो-डो houses में पास करवा देते हैं, तो ये तो इसमें discussion करने का मौका ही दे रहे थे, इनको तो parliament से नफरत है, 95-96 के समय से standing committee का system बनाया गया था, ये सोचके कि चुकि पूरे संसद को bills को detail में बहस करने की, उसको debate करने का मौका नहीं मिलता है, इसलिए छोटे-छोटे committee के पास भेजा जाए जो detail में study करेंगे, उसकी report बनाएंगे, report पहले सरकार के पास जाएगी, सरकार उस पर अमल कर standing committee system को एक तरह से बहुत ही अच्छा माना जाता था, 2014 के बाद से standing committee system के बारे में आपकी क्या रहा है, कि किस तरह से ये system चली है? चली ही नहीं है, देखिए अब फार्मर्स के बिल्स थे, वो standing committee के report के basis पे नहीं बने थे, standing committee पे दो बने थे, एक में कुछ रिफरेंसे थे, कि ये फार्मर्स money reform कुछ चाहिए और surplus बढ़ रहे थे, और FCI food cooperation बिंडिया को खरीदना पढ़ रहा था, अब जिस program ये लोग देना चाहते हैं, सब में दे दी उसके बाद भी food rot कर रहा था, तो इस problem को लेके standing committee दे रिपोर्ट्स बनाया थे, ये रिपोर्ट्स से वो सुनी नहीं, मैं उनको पढ़ा हूँ, उनमें एक दो बाते हैं लेके वो अपना बिल बना कर दिये, जिससे कि all controls prices पर और sales पर एक दफ़ा खतम कर दिये जाए, marketing organizations, states, governments के से, सब को खतम कर दिये जाए, और farmers को private sector के सामने हुटनों पर आना पड़े, अपने, क्या कहता है, crops को बेशने के लिए, और उस bargain में farmer बाद चोटा आदमी है, ये बड़े-बड़े companies है, अब मानी, अडानी, ये सब ग्रेड, warehouses खोल रहे थे, रूरल एर्याद में गाओं में, तो इनके खिलाफ कौन, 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 आर्ग्यू कर सकता था कि किस तरीके से, जो पैसा ये देने को ते या थे, वो उनको लेना पड़ता, तो जानते थे कि हमारे तो, हमारे तो, हमारे तो जिल्दी की सपर हो जाएगी, अगर ये minimum sale price हट ग एक ऐसा movement है, जो जमीन को लेके उसके पहले Land Acquisition Act Bill, जो लेकि मोडी सरकात 2015 में, उसको भी उन्होंने वापस लिया था, तो agriculture sector में ज्यादा परिवर्तन नहीं कर पाई है, बाकी जगा पे more or less, जो सरकात चाहिए वो कर पाई है, एक चीज और अकसर बात होती है, जब भी democracy के इंस्टूशन हैं, जो इंसूर करते हैं कि हमारा लोगतंत्र और गंतंत्र उसी प्रिंसिप्स पर चलता रहा है, जिसके प्रती हम लोग प्रतिबद हैं हमारे सम विधान में, इलेक्शन कमिशन हुआ, उसके अलावा एग्जेकुटिव के जो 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 इंपॉर्टन कुछ महीनों पहले उपोजिशन पाटीज ने, 14 उपोजिशन पाटीज ने मिलके एक सुप्रीम कोर्ट में रिक प्रिटिशन दायर किया था कि इंवेस्टिगेटिटिग एजन्सी एक फ़र से विच हंटिंग के लिए कि जा रही है, मुव बंद करने के लिए किया जा रहा उस पे सुप्रीम कोर्ट ने वो एंटरेंग नहीं किया था, लेकिन फिर भी उनकी ये महसूस है और इस पे संटिमेंट बहुत स्ट्रॉंग है कि इंवेस्टिगेटिव एजिन्सी का गलत इस्तिमाल किया जा रहा है, अभी सुप्रीम कोर्ट ने एंफोस्मेंट डिरेक्रे इन वेस्टिगेटिटिग एजिए चीफ इन्वेस्टिगेटिटिग ऑफिसर, CDS के लाइन पे उसको बनाई जाने की बात चल रही है, तो इन सब चीजों के बारे में आपको क्या लगता है, कि इंस्टूशनल डिके और जो थ्रॉट्लिंग ऑफ इंस्टूशनल अर्टिश बायोग्रफी है, आप भी आपने भी इन पर किताब लिखी है, वो 12th क्लास के बाद या उस वाथ 12th क्लास था भी नहीं, 1969 के बाद वो कॉलेज वालेज नहीं गये थे, अगर कुछ बाद में, वोत है कि उन्होंने मेरे को जो बताया था, कि उन्होंने कॉर्स्पॉंडेंट बायों से बिए किया था दिली उनिवसिटी से, उसके बाद बुचात उनिवसिटी से, प्राइवेट स्टूडेंट के तौर पे उन्होंने मेरे किया था, वो बताया और अभी तक उसके बारे में कोई definitive denials नहीं आई है, बात ये है कि पढ़ना और इमतहान देके सीखना एक चीज है, कोई प्राइम मिर्सर कोभी कुछी चीज में फेयल कर सकता है, माफ कीज़ें मुझे कहने दीजे, इसका कुछ मुझे मुझे नहीं है, मैं सीधी बात कह रहा हूँ, अगर उनको मुझे मुझे प्रसंसा कर नहीं थी तो तो बहु जा नहीं है, यह ज्यादा पढ़ अपने प्रिंस्पिल सेक्रेटरी, जो उनके साथ बहुत साल रहे, उनको यह बहुत मानते थे, और उनके बारे कहा, उस वक्त वो टीवी पर आया भी करते थे, कि जब मैं आया इस पन पे, तो मैं फाइल नहीं पढ़ना जानता था, यह थे यह मिश्रा जी, इन्होंने एक एक तरीके कादमित है, आज वो समचते हैं कि वो सब कुछ जानते हैं, और यह इसी लिए, यह, यह, मैं तनहीं कह रहा हूं कि काम जो इनके सामने जो प्राइमिस्टर का काम है, उसको करने के कादिल एडुकेशन इनको नहीं मिली है, और इसी सब कुछ शुरू होता है, वो एक ग्रूप के साथ, ट्रस्टेज ग्रूप के साथ, वो लोग पढ़ते हैं, वो इनको समझाते हैं, इसका तत्व लेके और तब फैसले लेते हैं, और मुदी जी मेंली अपने पार्टी और अपने पर्सनल प्रमोशन में लगे वह हैं, और ज्यादा कुछ नहीं करते ह हैं, वो इंडिया's image abroad and his personal image in India and abroad, इन तीन चीज़ों पर हमें पूरा नजर रखते हैं, और ज्यादा चीज़ें यह डिलेगेट करते हैं, तो अब इस बेसिस पे तो आपका एक तरीके से यह जैसे किंग कांसल और अडवाईजर हुआ करता था, वो मामला हो गी आए हैं, गिने चुने अडवाईजर हुए तो ठीक हैं, जैसा अकबर के अडवाईजर थे इबादाफ़ खाना में उन्हों दीने रहे इलाही निकाला वहां पर और यहां पर मोदी जी हिंदू तो निकाले हैं, जी हिंदूस्तान के डिमोकरिसी के बारे में जब हम बात कर रहे थे तो यह आपने कहा था कि 2014 के पहले भी कमिया थी, हिंदूस्तान की जनता में हमेशा एक वो रही रही है, प्रतब confidence रही है, कि और कहीं नहीं हमको कोट में जाके, हमको अडालत में जाके हमारी सुनवाई जरूर होगी, यह हिंदूस्तान की जो आवाब है, जो जनता है, उनक इसको किस तरह से undermined किया गया है, उसको किस तरह से अपने system के में co-opt किया है, मोधिकाल में क्या हुआ है, देखिए, इसमें decisively कहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि judges बात भी करते हैं, पर इनके actions से, समझ सकते हैं, मुझे होता है कि देखिए, इनको भी किसी तरह किसी की से, समझाया गया है कि देखिए, अगर आप favorable decisions देंगे, तो आगे तरकी बहुत होगी, अब देखिए, जस्टिस सदाशिवम, यह उस high court bench, supreme court bench के judge थे, जिस्टे की original first report of the SIT, को उन्होंने लेके कहा था, कि बोदी exonerate हो गया है, तो उसके बाद जब amicus curiae का report को इसको नहीं का, किसमे कोई जखर नहीं था, तो supreme court में, प्रोटेस्ट के जब प्रोटेस्ट के जब प्रोटेस्ट होई, तो उसको फिस्टे को कि उसी SIT के पास भीजा किया कि अब आप amicus curiae की report को देखके, इसको modify कीजे, तब final report आया, सदाशिवम को उन्होंन के करिला का गवर्न बना दिया, चीफ ज़स्टिस रंजन गोगोई, आयोधिया जज्मेंट में उसमें चीफ ज़स्टिस थे, उनका का अब राजस्टफा में आगए, अब ज़स्टिस अब्दुलनजीर अभी हाल में गवर्नर बनाए गए है, फातिमा बीबी वो भी सारे उधारन मिलते हैं, अरुन मिश्रा भी है, सबसे बड़ी बात है, S.I.T. के जो चीफ थे, रागवन, उनको पहले तो उन्होंने 2014 या पद्रस तक, उस S.I.T. को काईब रखा, उनके सब को पैसे मिलते रहे हैं, उनके लाल बत्ली वाले गाड़िया भी थी, बड़े ब काम पूरा खतम हो गया था, तब रागवन साहब आया कि आप देखिये, मैं थक जा हूँ, मुझे रिटायर करने दीजे, अब इस पोजिशन से, तब उनका रेजिगनेशन लेके, तीन हफते या तीन महिने के अंदर, उनको अमबैस्टर बना के साइप्रस बीजा गया, तो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिस के थे, हरिन पांडिया के मुर्डर केस में, जन्हों ने छे हकते पूरा केस बना के, 31 लोगों को गिरताबी करवा दिया था, उनका नाम था Y.C. Modi, क्या होके रहें बाद में, वो हमारे N.I.A. के चीफ बनाया गया है, उसी मोदी, प्येम, प्येम होदी से, ये ये चीज़े अपने अपने परस्ल प्रेफरेंस वाई लोगों को आगे बढ़ाना, और इनसे काम करवाना, और उनसे उनका उधारन दिखाया जाता है और उको कि अगर आप हमारे लिए फेवरिबल जज्ज्मेंट दें तो शायर हम भी आपके लिए को कोई गर्वर्मेंट का रूल तोड़ा दी जा रहा है, जो जो चीज़े इन लोग ने की है, ये इनकी पूरे हख में है, रूल के अंतरगत है, पर फिर भी उसका मेसिज पहुंच गया है, जी, आपसे आखरी सवाद, उमीद कहां से दिखाई देती है आपको, अमीद के हो रही है, मैं तो मुझे पूर्ण विश्वास है कि BJP की वोट घटेगी पर ज्यादा नहीं घटेगी, 37% पर है, अगर वो 35-34 पर भी आगाए तो वो भी बहुत बहुत बड़ी बात होगी, वो 35 पर भी रह सकती है, इसलिए इनको हराने के लिए, ये डामिन पार्टी हो ग अगर यूनाइटेड रह गई और बहुत कोशिश है आप जानते हैं, कांग्रेस के अंदर से भी कोशिश है, इसको इसका चूर चूर किया जाए फिर से, अगर इसको ये लोग ये जो टेम्टेशन जो दिये जा रहे हैं, इसको अगर रिजिस्ट कर पाए और मुझे पूरन विश्वास है कि खड़के साब कर पाएंगे, तब ये उपजिशन यूनिटी बढ़ती जाएगी, एक तो ये है, इससे उमीद दिलती है, दोस्ती बात ये है कि ये काफी नहीं होगा, उपजिशन को एक प्रोग्राम देना पड़ेगा, बहुत पहले, आखरी चाड में नह जैसे कि राएंगे, माफिजे, में खादम करनेगे, लास्ट टाइप 2019 एलेक्शन में कॉंग्रिस का मैनिफेस्ट हो, एलेक्शन के 11 दिन पहले निकला, और उस पे 93 पेज थे, इसका क्या मतलब है, आज से उनको कहना पड़ेगा कि ये साथ आठ चीज, एरिया में, आपको देंगे, जूडिसरी है, हेबियस्ट कायब्स लौ है, कौर्ट थ है, सबसे बड़ी बात है कि यहाँ प्लीमेंट है, प्लीमेंट कैसे हुआ है, इसके लिए हम कैसे इसको रिल्यू करेंगे? कि हम growth कैसे इसको बढ़ाएंगे इसके लिए इसके लिए इसके लिए प्रोग्राम होने चाहिए मुदी जी ने भी तो यही कहा था हम इतने million jobs बे दो करोर जॉब सालाना बनाएंगे हम पैसे बाहर से लाएंगे सब के जेब में पांच लाख या पंदर लाख सब के अकार्ट कुछ नहीं हुआ राजीव गांदी कहा कि minimum subsistence income सब को मिलेगा तीर लाख पच्छतर हजार करोर उसका लगता कोई और वो भी दस दिन पहले कहें अगर ऐसी चीज़े गिव वे राज अगर चले तो विश्वास भी नहीं करेंगे कोई इनके लिए अब प्रोग्राम बनाना बहुत ही जरूरी हो गया है जिससे कि लोग करें कि हाँ हमारे जो problems हैं यह कम हो जाएंगे justice justice है कहां पर किसी भी किसी भी चीज़ पर आप छोटे से छोटे चीज़ पर जाएए कोट आपको चार साल लगा देगी अगर आपको गल्ती करते हैं आप खास करके अगर आप political ची जिससे डाले जाएंगे आपके खिलाफ इन चीज़ों को जगत तक ये लोग खतम नहीं करेंगे जगत तक कि विश्वास नहीं देगी कि हम एक तो opposition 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 को साथ आना है और उसके साथ साथ एक अपनी अपना विजन भी एक नया विजन देजा है हिंदुस्तान का जिस जो कि clean ह जो कि honest है और जिसमें की responsibility है कि इतना bureaucracy को power नहीं है कि कोई इनको रोप नहीं सकता है कोई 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 को कृटिसाज नहीं कर सकता है कोई उसे कुछ हासिल नहीं कर सकता है आपने बहुत अच्छी तरह से हमें चीजों को समझाया कि किस तरह से लोक तंत्र और गंतंत् लिए काफी कुछ और करना है तो उमीद के साथ हम रहते हैं और अगले साथ महीने में चुनाओं होने वाले हैं हिंदुस्तान में लोग इस उमीद के साथ रहेंगे हमाई साथ बात करने के लिए प्रिम शंकर जहाजी बहुत बहुत धन्यवाद मुझे बापको आपको धज झाल